किसी भी देश की उन्नति में कृषि और वहाँ के उद्योगों का बहुत बड़ा योगदान होता है। भारत भी एक कृषि प्रधान देश है, लेकिन यहाँ भी भारत की आर्थिक उन्नति में उद्योगों का विशेष महत्व है। इसीलिए यदि हम भारत का नूतन निर्माण करना चाहते हैं तो हमें भारतीय उद्योग में काम करने वाले औद्योगिक नियमों को ठीक से समझना होगा, जिसके लिए मैं और मेरी संस्था वीके डायनामिक लीडरशिप सेंटर पूर्णतः प्रयास करते रहते हैं कि हम भारत में श्रम कानूनों की जानकारी सब तक अपनी भाषा में और नीचे से नीचे के तबके से लेकर के और Employer तक पहुंचाने का काम करें। इसी क्रम में हम कोशिश करते हैं कि भारत के नवनिर्माण में अपना सहयोग देने में, उद्योगों की बढ़ोतरी में, डेवलपमेंट में, उसकी आर्थिक और सामाजिक विकास में, उसकी सामाजिक सुरक्षा में, आर्थिक सुरक्षा में हम किस तरह सहयोग दे सकते हैं और श्रम कानून के नियमों का क्या फंडामेंटल आधार है। सबसे पहले है भारत में जो श्रम कानून बने हैं, हम श्रम का मूल्य समझें और उसकी रेस्पेक्ट करें। जब तक हम श्रम के रेस्पेक्ट नहीं करेंगे तब तक श्रम का उत्थान नहीं हो सकता। दूसरा है coverage of maximum workforce. जितनी भी भारत में श्रम में लगी हुई शक्ति है, चाहे वह ऑर्गेनाइज सेक्टर में है, चाहे ऑर्गेनाइज सेक्टर में है, चाहे वो Gig वर्कर्स हैं, चाहे वो platform workers हैं, उन सब का लेबर लॉ में समावेश किया जाए ताकि हर एक का राइट को प्रोटेक्शन और उसकी आर्थिक उन्नति, सामाजिक सुरक्षा में हमारे श्रम कानून सहयोगी बन सके। तीसरा, भारत सरकार का सदैव प्रयास रहता है कि हम अपने श्रम शक्ति को Social Security दें। इसीलिए Social Security में प्रोविडेंट फंड, ईएसआई, ग्रेचुटी और बहुत सारे कानून उन्होंने जोड़ने की कोशिश की है और इस तरह से वह श्रम शक्ति को एक Social Security के माध्यम से एक सशक्त या श्रम शक्ति का सशक्तिकरण का प्रयास है। नंबर चार है Equity of law, चाहे वो नियोक्ता हो या एम्प्लॉय हो, Employer या एम्प्लॉय, नियोक्ता या कामगार हो, उन सबको समान रूप से एक निगाह से कानून देखता है, इसलिए दोनों के प्रोटेक्शन की बात करता है। पांचवा फंडामेंटल इशू है removal of economic disparity. Bharat में Economic disparity दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। इसको कम करने के लिए भारत सरकार ने अपने जो श्रम कानूनों में सुधार की बात करती है, उनके माध्यम से वह Economic disparity को कम करने का प्रयास लगातार करती रहती है, ताकि सशक्त भारत का निर्माण तभी हो सकता है जब वहाँ के सब लोग इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो, मजबूत हो, सबकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हो, मजबूत हो और कोई किसी के सहारे ना हो। नंबर छह है safe and secure working conditions. जहां भी जो व्यक्ति काम करता है वह वहां पूर्णतः सुरक्षित हो। जैसा स्वास्थ्य लेकर वह पहले दिन काम पर जाता है, जिस दिन वह रिटायर हो उसका स्वास्थ्य पूरी तरह से अच्छा हो, कहीं भी कोई अंग भंग या बॉडी इंजरी या हेल्थ की इंजरी ना हो, कोई इंसिडेंट एक्सीडेंट ना हो और भारत में जो असक्षम लोग हैं उनकी संख्या ना बढ़ जाए। इसीलिए safe and secure working conditions दिलाना हमारे श्रम कानूनों की प्रथम भूमिका में आता है। अगला है एम्प्लॉयज हेल्थ एंड safety. जो एम्प्लॉय उद्योगों में काम करते हैं, जो हैजार्डस इंडस्ट्री है या जहां अनसेफ working conditions पैदा हो जाती हैं, वहां अनसेफ working conditions को कैसे रोका जाए और अपने एम्प्लॉय की हेल्थ के लिए या उसकी safety के लिए क्या-क्या सावधानियां बरती जाएं, क्या-क्या प्रोटेक्शन दिया जाए, क्या-क्या safety इक्विपमेंट मुहैया कराए जाएं, क्या-क्या safety की ट्रेनिंग दी जाए, इन सब की बात हमारे श्रम कानूनों में की जाती है। नंबर आठ है competitive advantage to the employer. यदि श्रम शक्ति को इतना मजबूत बनाने की बात है तो उसका Competitive Advantage Employer को भी मिलना चाहिए, क्योंकि Employer को भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिस्पर्धा का सामना करना है और अपना मूल्य उचित लेकर अपने माल को बाजार में बेचना है। आज हम भारत में जब भी कोई त्योहार आता है तो कहते हैं चाइना से बने हुई चीजों का बहिष्कार करना, क्यों, वो इतना सस्ता कैसे बना देते हैं। तो हमें वो Competitive Advantage भी अपने Employer को देना है कि अपनी कॉस्ट को कम करना है और अपनी productivity को अधिक बढ़ाना है। नंबर नौ है मैक्सिमम गवर्नमेंट इंटरवेंशंस। गवर्नमेंट को उद्योगों में और श्रम शक्ति के बीच इंटरवेंशन करते रहना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं एक पक्ष जो मजबूत हो जाता है तो दूसरे का शोषण करने लगता है। मैं यहाँ यह नहीं कहता कि नियोक्ता ही केवल अपने कामगारों का, कारीगरों का, श्रम शक्ति का शोषण करता है। कहीं कहीं ट्रेड यूनियंस जहां मजबूत हो जाती हैं वहां वो उद्योगों का शोषण करने लगती हैं, प्रबंधन परेशान हो जाता है। तो दोनों की बैलेंसिंग करने के लिए, दोनों में समायोजन बैठाए रखने के लिए श्रम मूल्यों को, श्रम कानूनों को समझना और उनको ठीक से इंप्लीमेंट करना हम सबकी जिम्मेवारी बनती है। इन सब में मेरी संस्था आप सबको बहुत सहयोग करती है।
आपको यदि लगे कि हम आपके सहयोगी बन सकते हैं तो आप हमें अवश्य अपने सहयोगी बनाने का प्रयास करें। नंबर ग्यारह है फोकस ऑन productivity. जब तक हम अपनी हर स्तर पर अपनी हर मशीन की, हर व्यक्ति की, हर साधन की उत्पादकता नहीं बढ़ाएँगे, तब तक हम ना तो Competitive Advantage Employer को दे सकते हैं, ना अपनी कॉस्ट को कंट्रोल कर सकते हैं और ना ही अपने देश को सुदृढ़ और मजबूत बना सकते हैं। इसीलिए हमें productivity पर अपने श्रम कानूनों में फोकस करना होगा ताकि productivity मेरी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नंबर वन हो जाए। आज यदि मैं वर्तमान में देखूँ तो भारत की उद्योगों की productivity का स्तर बहुत नीचे है। उसके बहुत सारे कारण हैं, हम उन पर काम करते रहते हैं, लेकिन जब तक हम productivity नहीं बढ़ाएँगे, उत्पादकता नहीं बढ़ाएँगे, तब तक हम अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में अपने माल को उस कीमत पर नहीं बेच सकते जो एक Competitive Advantage Employer को दिला सकती है। और नंबर ग्यारह है Congenial वर्क Environment. हमारे श्रम कानूनों का सबसे महत्वपूर्ण जो पक्ष है वह यह भी है कि हम एक ऐसा Environment, ऐसा वातावरण दें जहाँ अच्छी संस्कृति का विकास हो, सभी लोगों में working conditions Congenial हों, सब एक दूसरे के समन्वय से टीम बनाकर अब भारतीय उद्योगों को आगे बढ़ाने की बात करते हों। तो यह हमारे फंडामेंटल रूल्स हैं जिनके आधार पर कोई श्रम कानून बनाया जाता है। अब हम उनको पालन करने में कितना इनका ध्यान रखते हैं और कितना इनको भूल जाते हैं, यह एक बड़ा दीगर प्रश्न है, क्योंकि कुछ लोग इनका पालन ठीक से करने से कतराते हैं। आज जो भारत का स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है वह श्रम कानूनों को कतराती है। दूसरा, कुछ लोग मिनिमम वेज नहीं देते हैं। तीसरा, कुछ इंस्पेक्टर्स अपना काम निकालने के लिए, आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूं, केवल एक पक्ष की बात करते हैं, दूसरे पक्ष को दबाने लग जाते हैं। तो इन सब का ढांचा बिगड़ जाता है, जो एक सामाजिक प्रक्रिया में दोष है। तो सामाजिक प्रक्रिया के दोष को ठीक करना अलग प्रक्रिया है और श्रम कानूनों को ठीक से बनाना और उन्हें लागू कराना एक अलग प्रक्रिया है। अतः हमें भारतीय उद्योग को सुदृढ़ बनाने के लिए, भारतीय श्रमिक की आर्थिक स्थिति को और बेहतर बनाने के लिए श्रम कानूनों का भारत में ठीक से पालन करना अत्यंत आवश्यक है। तभी एक हम नूतन भारत का सपना पूरा कर पाएँगे। और आपको यदि लगे कि हम आपके लेबर लॉ के इम्प्लीमेंटेशन में कुछ मदद कर सकते हैं तो VK dynamic leadership centre labour law पर और श्रम कानूनों की जानकारी को, इनके पालन को, इनमें आई हुई कमियों को ऑडिट कर ठीक करने को पूर्णतः प्रतिबद्ध है। आप मुझे लिख सकते हैं या मेरी संस्था को लिख सकते हैं। हम आपके सहयोगी बनकर इस काम में आपकी मदद कर भारत को सुदृढ़ बनाने में मदद करने के लिए सदैव आपके साथ तत्परता से जुड़े रहने का वादा करते हैं।